Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आपकी तैयारी एग्जाम्स की? आई होप अच्छी चल रही होगी। देखिए, सबसे पहले तो नोट कर लीजिए कि हम स्टैटिक्स में कौन से कौन से चैप्टर्स करेंगे और हम वही करेंगे। मुझसे आप बार बार पूछ रहे थे, इसलिए आप एक बार नोट कर लीजिए प्लीज़। देखो, स्टैटिक्स में हम करेंगे first chapter complete, second complete, third complete. यहाँ से करेंगे फर्स्ट और सेकंड और थर्ड। फर्स्ट यूनिट चार चैप्टर्स की है, one two four. One two four में से वन टू थ्री करेंगे। सेकेंड यूनिट में आपके पास five six and seven chapters given है, इसमें से हम सिक्स और सेवन्थ करेंगे। थर्ड यूनिट में eighth ninth and tenth chapter है, थर्ड यूनिट में से नाइन्थ और टेंथ चैप्टर करेंगे और फोर्थ यूनिट में से ये करेंगे इलेवेंथ और ट्वेल्थ। ठीक है, तो one two three four five six seven ये करेंगे हम यहाँ से, और ये वाले करेंगे। और देखिए, कंपल्सरी क्वेश्चंस के लिए आप क्या करना, जैसे फोर्थ चैप्टर कपल हम छोड़ रहे हैं तो इसके बेसिक पढ़ लेना कि कपल की डेफिनेशन क्या होती है, कपल क्या होता है। पर इस चैप्टर को खोल के देख लेना। इसमें जो भी ब्लैक कलर से जो बड़े बड़े आपकी हेडलाइंस होती है ना, जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस होती है, उनको प्लीज़ रीड कर लेना कंपल्सरी क्वेश्चन के लिए। ठीक है, तो यहाँ से इतना ही करते हैं हम। नाइन्थ और टेंथ चैप्टर करेंगे हम सिर्फ, क्योंकि देखो फोर्थ मैंने गलत बता दिया शायद, जो थर्ड सेक्शन है उसके अंदर आपका यहाँ तक आता है सिर्फ। जो फोर्थ यूनिट है उसके अंदर आपको इंक्लूड होता है रेंचेस, नल लाइंस एंड, यानी कि टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ चैप्टर है ना, ये फोर्थ यूनिट में है और इसमें से सिर्फ और सिर्फ टेन चैप्टर्स कवर करेंगे हम, ये दोनों नहीं करेंगे। तो सिर्फ टोटल सात चैप्टर्स करेंगे, क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। कंपल्सरी की नहीं कहती मैं, कंपल्सरी का होगा ही नहीं होगा। First second third six seventh ninth tenth, ये टेंथ चैप्टर मुझे लगा इसमें है, बट टेंथ चैप्टर इसके साथ इंक्लूड है, टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ की एक यूनिट है, इसीलिए टेंथ चैप्टर हम करेंगे रेंचेस। अब भी हम स्टार्ट करने वाले हैं second chapter, that is parallel forces. बहुत ही ईजी चैप्टर है। अब पीडी के लिए आप बार बार पूछ रहे थे, पीडी के लिए प्लीज़ देखो सिर्फ और सिर्फ नाइन चैप्टर रहता आपका मेरी तरफ से, बाकी सारा सिलेबस मैंने करा दिया है, तो अब वो चैप्टर मैं करा दूंगी, मैंने मना नहीं किया है, बट अभी हम थोड़ा सा स्टैटिक्स का सिलेबस कर ले, उसके बाद कराऊंगी मैं वो। और एडवांस में अब आपका सिर्फ फर्स्ट चैप्टर रह गया है, वो भी हम करेंगे। ठीक है, तो जो नहीं हुआ है पहले उसे कर लेते हैं स्टैटिक्स को, उसका फिर भी हमारा सिलेबस हो गया कि एक चैप्टर रहता है दोनों में। तो अब सेकेंड चैप्टर देखो, सेकेंड चैप्टर का आपका नेम जो है वो है पैरेलल फोर्सेस। पैरेलल फोर्सेस हम साइंस के अगर आप स्टूडेंट्स हो तो आप बचपन से पढ़ते आए हो साइंस में कि पैरेलल फोर्सेस क्या होते हैं। देखिए, जो फोर्सेस जिनकी लाइन ऑफ एक्शन क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं ईच अदर, जो कभी भी फोर्सेस आपस में क्या नहीं करते, मीट नहीं करते, that are called parallel forces. अगर ये ए है, ये बी है, अगर ये पैरेलल है, अगर इनकी कभी आपस में मीट नहीं करेंगे, then this forces are parallel forces. अब देखिए, फोर्सेस के दो टाइप्स होते हैं, पैरेलल फोर्सेस के दो टाइप्स होते हैं, that first one is like and second one is unlike. Like का मतलब क्या होता है, सेम। अनलाइक का मतलब क्या होता है, डिफरेंट। यहाँ पे हम क्या चीज़ सेम लेंगे, सेम और डिफरेंट हम आपकी जो रहेंगी वो रहेंगी डायरेक्शंस। क्या रहेंगी, डायरेक्शंस। तो वो पैरेलल फोर्सेस जिनकी डायरेक्शन सेम है that are called to be the like parallel forces, और जिनकी डिफरेंट है that are known as unlike parallel forces. जैसे कि ये पॉइंट ए है और ये आपका पॉइंट बी है, इस पे अगर फोर्स ये पी लग रहा है, इस पे अगर ये फोर्स क्यू लग रहा है, so these are both same in direction. So this is an example of like parallel forces. और अगर मैं ऐसे कर दूं A B, this is force P and this is force Q. अब पैरेलल तो ये भी हैं, ये भी तो कभी आपस में मीट नहीं करेंगे, बट ये पैरेलल फोर्सेस तो हैं, बट ये किसका एग्जाम्पल है, अनलाइक पैरेलल फोर्सेस का, बिकॉज इन दोनों की डायरेक्शन यहाँ से क्या हो गई है, अपोजिट हो गई है। उसके बाद अगर मैं कह दूँ रिजल्टेंट निकालो इसका, अगर पैरेलल फोर्सेस का रिजल्टेंट निकलता है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, उसका फॉर्मूला होता है पी प्लस क्यू। देखो ये कोई रिजल्टेंट है आर और ये क्या सी पॉइंट पे एक्ट कर रहा है, तो इसका सीधा सीधा फॉर्मूला होता है कि रिजल्टेंट क्या होगा, पी प्लस क्यू। देखो अगर पी और क्यू दोनों ही इक्वल हैं, पी इक्वल्स टू क्यू, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, इक्वल है, तो रिजल्टेंट आपका ऐसे लाई करेगा बीच में कहीं भी। बट अगर पी बड़ा हो जाता है क्यू से तो जो रिजल्टेंट होगा वो ए बी, ये पी है, ये क्यू है, तो जो रिजल्टेंट होगा वो पी के पास एक्ट करेगा। अगर क्यू बड़ा है तो रिजल्टेंट यहाँ एक्ट करेगा, अगर पी बड़ा है तो रिजल्टेंट यहाँ एक्ट करेगा, ये बात ध्यान रखना। और अगर अनलाइक पैरेलल फोर्सेस का हमें रिजल्टेंट निकालना हो तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, पी माइनस क्यू। क्या होता है, पी माइनस क्यू। ठीक है, ये याद रखना। देखो यहाँ से डेफिनेशन पढ़ लेना जरूर। Two parallel forces are said to be like when they act in the same direction and unlike parallel forces are said to be unlike when they act in the opposite direction. ये क्या दिया हुआ है, resultant of two like forces acting on a rigid body. किसी रिजिड बॉडी पे, अ, पैरेलल फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं और वो कैसे हैं, वो हैं like, like parallel force act कर रहा है, तो उसका हम कैसे निकालेंगे। देखिए ये डायग्राम कैसे बनाना है वो समझते हैं हम पहले।
देखो, ये कोई पॉइंट है ए और ये कोई पॉइंट है बी। इस पॉइंट पी पे फोर्स एक्ट कर रहा है, कौन सा फोर्स एक्ट कर रहा है? इस पे एक्ट कर रहा है फोर्स पी और इस पॉइंट पे फोर्स एक्ट कर रहा है क्यू। यहाँ इसको ड्रॉ, ये ए है ना, ये ए एल क्या है? इस पी फोर्स का मैग्नीट्यूड, यानी कि ए एल पर पी फोर्स एक्ट कर रहा है एंड यहाँ से बी एम, ये बी है पॉइंट और ये एम है पॉइंट। बी एम पर कौन सा फोर्स एक्ट कर रहा है? क्यू फोर्स एक्ट कर रहा है। एक पॉइंट पे पी फोर्स एक्ट कर रहा है जिसका मैग्नीट्यूड मतलब ए एल उसका मैग्नीट्यूड है, ए एल को अपने बी से रिप्रेजेंट किया हुआ है और यहाँ बी पे आपका फोर्स एक्ट कर रहा है क्यू और यहाँ पे क्या लिया है? बी एम लिया है। ठीक है, इतना क्लियर है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये फोर्स पी एक्ट कर रहा है, यहाँ पे ये फोर्स क्यू एक्ट कर रहा है, दोनों पर एक सेम फोर्स एक्ट कर रहा है, दैट इज कौन सी फोर्स है वो? एस फोर्स है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है, यहाँ पे एक फोर्स एक्ट कर रहा है दैट इज एस, तो यहाँ पे भी एक्ट कर रहा है और यहाँ पे भी एक्ट कर रहा है। अब इसको ज्वाइन करके मैं क्या बना देती हूँ, एक पैरेललोग्राम बना देती हूँ। इसका नाम दे दो एच और यहाँ पे इसका नाम दे दो ई और इसका भी एक पैरेललोग्राम बना दो और इनकी डायगोनल्स को कर दो ज्वाइन और यहाँ पे इसका नाम दे दो आप ओ और इसका नाम यहाँ पे बुक में जो गिवन है वही ले लेते हैं, यहाँ पे गिवन है एफ। ये क्या बन गया आपका, एक बार ये डायग्राम इतना क्लियर है। उसके बाद देखिए अब हमें क्या करना है, हमारी क्या पैरेललोग्राम बन गई, A L H E B M G F, ये हमारी क्या बन गई, पैरेललोग्राम बन गई, ये जी है। अब आपको क्या करना है, अगर मैं इस लाइन को प्रोड्यूस कर दूं ऐसे और यहाँ से इस वाली लाइन को प्रोड्यूस कर दूं तो ये पॉइंट बन जाएगा मेरा ओ। क्या पॉइंट बन जाएगा, ओ। ओ पॉइंट बन गया। अब ओ से हमें क्या करते हैं, परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं टू सी। ये क्या ड्रॉ कर दिया आपने, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, किसके थ्रू, ओ से सी परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। और यहाँ पे क्या है, जो ये ए एल है, ये जो ए एल है वो किसके पैरेलल है, बी एम के। आप देख ही रहे हो ए एल किसके पैरेलल है, बी एम के। और ये किस पे मीट कर रही है, जो ओ सी है वो पॉइंट सी पे मीट कर रही है। ठीक है, अब आपको क्या कंसीडर करके चलना है, ये फोर्स क्या थी आपकी पी वन और ये फोर्स थी क्यू वन। यहाँ पे फोर्स पी वन है। अब इस लाइन को फोर्स पी वन मान के चलो, ये क्या है पी वन, ये पी वन है तो ये पी वन है। यहाँ पे इसका कंपोनेंट क्या था पी, ये देखो पी कंपोनेंट है, और यहाँ पे क्या कंपोनेंट था एस। अब इसी तरह से ये लाइन कौन सी है क्यू वन, यहाँ पे इसका कंपोनेंट क्या था क्यू और यहाँ पे इसका कंपोनेंट क्या था एस। तो ये आपका डायग्राम था जो मेरे को समझाना था थोड़ा सा। एक बार हम बुक से और देख लेते हैं कि हम हमसे कुछ मिस्टेक तो नहीं होगी है। देखिए देखो let P and Q be two like parallel forces acting at A and B. A and B पे हमने क्या फोर्स लिए, P and Q। यहाँ पे P क्या है, ग्रेटर है किससे, Q से। लेट ए एल, फिर हमने क्या ड्रॉ करा, A L and B M represent the forces in magnitude and direction. मैंने बताया था ना कि ए एल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, P को, एंड बी एम किससे रिप्रेजेंट कर रहा है, Q को। ज्वाइन ए बी, हमने ए बी को ज्वाइन किया था। And B introduces two forces each equals to S. यहाँ पे दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं, एस इन अपोजिट डायरेक्शन, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, दोनों पे सेम फोर्स एक्ट कर रहा है ए एस, बट दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है। एक ए ई से रिप्रेजेंट कर दिया और एक आपने बी एफ से रिप्रेजेंट कर दिया, इतना भी हमने कर लिया। These two forces being equal and opposite and having the same line of action balance each other and hence do not disturb the equilibrium of system. ये कह रहे हैं कि जो ये फोर्स है इसकी जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है और इन दोनों की जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है, इसीलिए ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, बैलेंस कर लेंगे और इसलिए वजह से हमारा जो इक्विलिब्रियम है, हमारा जो सिस्टम है, उस पर हमारा कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, नहीं पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद देखिए, उसके बाद हमने क्या किया, पैरेललोग्राम कंप्लीट करा, A L E H and B F M G, ये पैरेललोग्राम हमने कंप्लीट करा। फिर यहाँ से क्या करा, ए एच ए को प्रोड्यूस करा और यहाँ से क्या किया, बी जी को प्रोड्यूस किया एट पॉइंट ओ। ओ से हमने क्या ड्रॉ किया, ओ सी ड्रॉ किया पैरेलल टू ए एल, ये किसके पैरेलल है, ए एल के, and B M and meet at the point C. Then the resultant of P and S is at P. ये फोर्स पी थी यहाँ पे और ये जो फोर्स एस थी, इसका रिजल्टेंट हमने जो देखो अब हमने पढ़ा था ना, हमने क्या पढ़ा हुआ है कि जो पैरेललोग्राम होता है, पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है वो हमें क्या देता है, रिजल्टेंट देता है। तो यहाँ पे फोर्स पी एक्ट कर रहा था, यहाँ पे फोर्स एस एक्ट कर रहा था, इसीलिए इसका जो डायगोनल है वो पी वन बन गया। इसी तरह से यहाँ पे, यहाँ पे फोर्स पी एक्ट कर रहा था, यहाँ पे फोर्स, सॉरी क्यू एक्ट कर रहा था और एस एक्ट कर रहा था, इसका जो डायगोनल होगा वो आपको क्या देगा, रिजल्टेंट देगा। रिजल्टेंट हमने यहाँ पे क्या ले लिया, यहाँ पे ले लिया हमने क्यू वन। तो इसी वजह से जो ये क्यू, ये लाइन अब आपकी किसको रिप्रेजेंट करेगी, पी वन को, और ये लाइन किसको रिप्रेजेंट करेगी, क्यू वन को। तो इसकी भी दो पार्ट बन गई, पी और एस, इसी तरह से क्यू और एस। आगे समझ अब, ठीक है। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, हमें सी की पोजीशन को फाइंड आउट करना है। अब ये जो ट्रायंगल है कौन सी, देखो ये दो ट्रायंगल्स आपके सिमिलर हैं, एक तो ए ई एच, ये छोटे वाले जो ट्रायंगल है ना, और ये ओ सी ए, ये दोनों ट्रायंगल्स क्या है, सिमिलर है ईच अदर। इसी तरह से यहाँ पे भी ये दोनों ट्रायंगल्स क्या है, सिमिलर है ईच अदर। तो मैं कह सकती हूँ ए सी बाय ओ सी, ये लाइन ए सी, ये लाइन ओ सी किसके इक्वल होगा, ए ई बाय ई एच। देखिए हमने कौन से कौन से सिमिलर ट्रायंगल ली, एक तो ये वाली और एक ये वाली, और क्या अप्लाई किया, जो ए सी है, ए सी बाय ओ सी, ओ सी किसके इक्वल होगा, इसका बेस क्या है ए ई और इसकी जो लाइन है वो क्या है ई एच, इसके इक्वल होगा ना, A C by O C is equals to A E by E H is equals to, देखो एस बाई पी, जो ए सी है, देखिए A C by O C, A E by E H, और ये किसके इक्वल होगा, ये इक्वल होगा आपका एस बाई पी के, एस बाई पी के इक्वल होगा। ये तीन टर्म्स लेके चलते हैं ना हम, तो ये हमने तीन टर्म्स ले ली यहाँ पे, ए सी ले लिया, एक ए ई ले लिया और क्या ले लिया, एस बाई पी ले लिया। इस, इसी तरह से दो ट्रे-, दूसरी ट्रायंगल हमने क्या ली, ओ सी बी, एक तो ये वाली और एक ये वाली, बी एफ जी, कौन सी कौन सी ली, एक तो ये ली और एक ये ली। इसमें क्या लगाई प्रॉपर्टी, सी बी, जो सी बी आपका बेस है, इसकी perpendicular line O C is equals to, इसका बेस क्या है बी एफ और इसकी लाइन क्या है ये एफ जी, और ये किसके इक्वल होगा, एस बाई क्यू के इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ पे आपका क्यू एक्ट कर रहा है, यहाँ पे पी एक्ट कर रहा था ना, ये देखो ये यहाँ पे पी एक्ट कर रहा था। जो ओ सी था वो किसके इक्वल था, पी के इक्वल था, और जो ए सी था, ए सी किसके इक्वल था, एस के इक्वल था ना, तो इसलिए यहाँ पे तो एस आया, यहाँ पे नीचे क्या आया पी। यहाँ पे देखो सी बी के लोग क्या है, एस है, तो ये तो एस आ जाएगा, और नीचे क्या है आपका, नीचे है ओ सी, तो ओ सी क्या है, ओ सी क्या है क्यू, तो इसलिए एस बाई क्यू। इतना क्लियर है। देखिए अब, अब हम इन दोनों को अगर मैं डिवाइड कर दूं तो ए सी बाई ओ सी, ये ए सी बाई ओ सी, और यहाँ से सी बी बाई ओ सी, इनको डिवाइड कर दूं, C B by O C is equals to, यहाँ पे क्या था एस बाई पी और यहाँ पे क्या था एस बाई क्यू, तो जब इनको डिवाइड करूंगी ओ सी से ओ सी कट जाएगा, एस से एस कट जाएगा, तो मेरे पास क्या बचेगा, A C by C B is equals to, ये क्यू ऊपर चला जाएगा, क्यू बाई पी, इसका मतलब इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, P dot A C is equals to Q dot C B, P dot A C is equals to Q dot C B क्या रिप्रेजेंट करता है, hence the resultant is parallel to the given forces, जो रिजल्टेंट है वो किसके पैरेलल है, जो दो फोर्सेस आपको गिवन है पी एंड क्यू, और ए बी को जो ये लाइन ये ए बी थी इसको जो रिजल्टेंट है वो आपका डिवाइड कर रहा है किस रेशियो में, internally in the ratio Q ratio P में, that is inverse ratio of forces, forces P ratio Q थी तो वो डिवाइड किसमें कर रहा है, क्यू रेशियो पी में, किसमें कर रहा है, क्यू रेशियो पी में। तो ये था आपका, अ, resultant of like parallel forces acting on a rigid body. ठीक है, ये अनलाइक पैरेलल फोर्सेस का दे रखा है, यहाँ से याद रखना है कि आपको अनलाइक पैरेलल फोर्सेस का रिजल्टेंट क्या होता है, पी माइनस क्यू होता है। ठीक है, और इसकी अगर पोजीशन निकालने की बात आए तो P dot A C is equals to Q dot B C जो यही है इसकी, ये सेम है। यहाँ पे देखो एक ये केस ऑफ फेलियर है, इसको पढ़ लेते हैं हम। If the magnitude of unlike parallel forces are equal, दो अनलाइक पैरेलल फोर्सेस है उनका मैग्नीट्यूड अगर इक्वल है, they do not have a single force as a resultant, तो उनकी जो रिजल्टेंट की जो लाइन होगी वो सिंगल नहीं होगी, वो क्या होंगी, अलग-अलग होंगी। ठीक है, अब ये देखो एनालॉग ऑफ लैमीज थ्योरम इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लेते हैं हम। If three forces acting on a rigid body are in equilibrium, each is proportional to the distance between the other two. अगर एक पॉइंट पे, अगर एक बॉडी पे तीन फोर्स एक्ट कर रहे हैं, तीनों फोर्स एक्ट कर रहे हैं और आपकी जो बॉडी है वो इक्विलिब्रियम में है, तो जो हर एक फोर्स होगा वो प्रोपोर्शनल होगा अदर टू फोर्सेस के। देखिए कैसे, एक ये ए है, ये बी है और ये क्या है, सी है। इस पे फोर्स एक्ट कर रहा है पी, इस पे फोर्स एक्ट कर रहा है क्यू, और यहाँ पे सी पे फोर्स एक्ट कर रहा है आपका आर, और सी पे आर फोर्स एक्ट कर रहा है, और इन दोनों का जो रिजल्टेंट, इनकी जो मैग्नीट्यूड है वो क्या है, पी प्लस क्यू, क्योंकि दोनों लाइक पैरेलल फोर्सेस हैं। और इसी तरह से दूसरी कंडीशन है राइज होगी जब फोर्सेस क्या है, अनलाइक है। अनलाइक है तो ये ए, ये बी, यहाँ पे फोर्स एक्ट कर रहा है पी, यहाँ पे फोर्स एक्ट कर रहा है क्यू, यहाँ पे पॉइंट एक्ट कर रहा है सी, ये है आर, और ये जो रिजल्टेंट हो जाएगा वो क्या होगा, पी माइनस क्यू। तो ये दो केस अराइज होंगे। देखिए अब ये दो केस हमने बना लिए। यहाँ पे देखो जब फोर्सेज लाइक है, लाइक है तो P Q R are parallel forces which are in equilibrium such that P and Q are like forces, R is equals to the opposite to the resultant of P and Q. R किसके इक्वल अपोजिट है, इनके रिजल्टेंट यानी पी प्लस क्यू के अपोजिट है। अगर आर सी पे एक्ट कर रहा है तो पहले बात तो आर किसके इक्वल दे रखा है, पी प्लस क्यू की, क्योंकि हमारा रिजल्टेंट है। दूसरी बात जो भी हमने प्रूव किया लाइक पैरेलल फोर्सेस का जो रिजल्टेंट था वो क्या था, P dot A C is equals to Q dot C B. और हम इससे यहाँ से क्या इम्प्लाइज होता है, देखो अब जब क्वेश्चंस भी करेंगे तो हम कैसे निकालते हैं, जो ये पॉइंट, जो पॉइंट, जो फोर्स पी है वो किस पे एक्ट कर रही है, ए पे, तो पी अपॉन पी के नीचे क्या आता है, जिस फोर्स जिस पे क्यू एक्ट कर रहा है उसका मैग्नीट्यूड यानी कि ये B C, P upon B C जैसे लामी थ्योरम में करते थे, is equals to Q point B पे एक्ट कर रहा है सो क्यू अपॉन क्या आएगा, ए सी। और इसी तरह से आर किस पे एक्ट कर रहा है, सी पे एक्ट कर रहा है, आर अपॉन पूरी लाइन ए बी। तो ऐसे ही हम क्वेश्चंस में भी यूज करेंगे, P upon B C is equals to Q upon A C is equals to R upon A B. R है क्या, आर क्या है आपका, देखिए अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं, आर क्या है पी प्लस क्यू, और ए बी को मैं लिख सकती हूँ, ए बी को ए सी प्लस सी बी, क्योंकि यहाँ हमें वैल्यूज तो गिवन है नहीं, तो क्या आ जाएगा यहाँ से, P by B C is equals to Q by A C is equals to R. इन्होंने देखो वही किया है, इन्होंने पहले पी प्लस क्यू लिख दिया, फिर नीचे ए सी प्लस ए बी कर दिया, फिर इसको पी प्लस क्यू को आर लिख दिया और ए बी बना दिया। मैंने सीधा बता दिया आपको कि P upon A B is equals to Q upon A C is equals to R upon A B ये आएगा। इससे क्या शो हो रहा है कि जो फोर्स है वो किसके प्रोपोर्शनल है, अदर टू फोर्सेस के। जो देखो पैरेलल फोर्स किसके प्रोपोर्शनल है, distance between the other two. जो पी फोर्स है वो किसके प्रोपोर्शनल है, जिस फोर्स पे क्यू एक्ट कर रही है उसका डिस्टेंस सेंटर से, दैट इज सी बी, उसके प्रोपोर्शनल है। इसी तरह से क्यू इसके प्रोपोर्शनल है और इसी तरह से आर इसके प्रोपोर्शनल है। यही आपको प्रूफ करना था, ठीक है। तो ये प्रूफ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर एक क्वेश्चन में ही आपका इसका यूज होगा, हर एक क्वेश्चन में इसको याद रखना कैसे यूज करना है हमें। अब अगर अनलाइक है अनलाइक के केस में हमने क्या किया, यहाँ पे जो पी है उसको बड़ा ले लिया हमने क्यू से, और रिजल्टेंट का फॉर्मूला बताया था मैंने आपको क्या होगा, पी माइनस क्यू होगा। यहाँ पे भी प्रॉपर्टी अप्लाई कर दी, P dot A C is equals to Q dot C B, P को सी बी के नीचे लिया, क्यू को सी ए के नीचे लिया, ऐसे इसमें किया था। P upon C B is equals to Q upon C A is equals to, यहाँ पे रिजल्टेंट की वैल्यू पी माइनस क्यू हो जाएगी, और ये किस पे एक्ट कर रहा है रिजल्टेंट, इस पे आपका ए बी पे एक्ट कर रहा है ये, तो इसको क्या लिख दिया, C B minus C A, C B minus C A लिख दिया, और फिर पी माइनस क्यू था क्या रिजल्टेंट, और सी बी माइनस सी ए क्या था ए बी, तो ये भी क्या बनेगी थ्योरम। तो दोनों ही केस में जो थ्योरम रहेगी, जो ये रिजल्ट रहेगा वो सेम रहेगा, चाहे फोर्सेस लाइक हो या फिर अनलाइक हो। तो क्वेश्चन में आपको यही फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। तो ये था इसके थोड़ी सी थ्योरी का पार्ट। उसके बाद ये है theorem of resolve part of parallel forces, इसको पढ़ लेना, पढ़ना चाहो तो आप इसको पढ़ लेना, ठीक है। बाकी देखिए इसके क्वेश्चंस मैं करा देती हूँ आपको, आप इसके एग्जाम्पल्स को ट्राई कर लेना, हो जाएंगे। और ये देखो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट, इनको मत छोड़ना, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये। ये देखिए बहुत बार आए हुए हैं, इनको नहीं छोड़ना, मैं क्वेश्चन करा देती हूँ आपको। सो गाइस इस वीडियो को हम इतना ही रखते हैं क्योंकि और वीडियो नहीं बन पा रही है अभी due to some issue. So अभी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 2.1 के क्वेश्चन आंसर्स, क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आई मीन। सो अभी सारा जो भी कंसेप्ट था इस चैप्टर का वो मैंने आपको इसी वीडियो में कवर करवा दिया। नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्वेश्चंस, एंड I hope आपको ये वीडियो समझ में भी आ गया होगा, आपका जो डाउट था जो भी चैप्टर्स को रिलेटेड वो भी आपका क्लियर हो गया होगा। और वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.